दोस्तों, मेरा नाम है राम वर्मा और स्वागत है आपका C G education news YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरह की लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो कि शिक्षा से जुड़ी हुई है, छत्तीसगढ़ से जुड़ी हुई है, वो लगातार आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी।
ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप जो है गुरु घासीदास विश्वविद्यालय बिलासपुर में एडमिशन लेना चाहते हैं तो रिवाइज्ड नोटिफिकेशन जारी हुआ है स्पॉट काउंसलिंग को लेकर बीटेक प्रोग्राम में एडमिशन के लिए, ठीक है। इसके पहले आज ही के डेट में जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसको अब रिवाइज करके जारी किया गया। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन आपको अलग से फॉलो करने हैं, जो पहले वाले नोटिफिकेशन जारी हुए थे उससे अलग, और जो मेरिट लिस्ट में भी कुछ चेंज किए गए हैं, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। बीटेक प्रोग्राम है, इसके लिए स्पॉट काउंसलिंग होने वाली है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन बहुत पहले गूगल फॉर्म के थ्रू हो चुका है। इसके लिए इक्कीस नवंबर तक ये हुआ था, उसके बाद पच्चीस नवंबर को इसकी लिस्ट जारी हुई, मेरिट लिस्ट, उसको अब रिवाइज करके जारी किया गया है। मैं आपको बता देता हूँ कि इसके लिए जो स्पॉट काउंसलिंग होगी उनतीस नवंबर को होगी, और जो पहले रजिस्ट्रेशन किए थे गूगल फॉर्म के थ्रू उन्हीं के लिए होगी, जिनका लिस्ट में नाम है सिर्फ वही इसमें आ सकेंगे। कहाँ पर जाना है, इसकी जो वेन्यू है वो है रजत जयंती सभागार, गुरु घासीदास विश्वविद्यालय बिलासपुर। इसके पहले ये जो होने वाला था इसका जो वेन्यू था वो डिफरेंट था, अब इसको जो है रिवाइज करके नया यहाँ पर वेन्यू चेंज किया गया है, जो कि है रजत जयंती सभागार जीजीबी बिलासपुर, ठीक है। टाइमिंग रहेगा नौ बजे, फिजिकल प्रेजेंस आपका रहेगा, उस उतने टाइम आपको जाना है, मंगलवार को है ये। और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस नौ से ग्यारह बजे होगा। कोई भी स्टूडेंट ग्यारह बजे के बाद आएगा तो उनका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। अब रजिस्ट्रेशन कैसा होगा कि आप जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर फिजिकल ओरिजिनल लेके जाएंगे उसके अकॉर्डिंग आपका वहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, जितने लोग वहाँ पर जाएंगे और उसमें से मेरिट लिस्ट बना के उनको एडमिशन दिया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ये रजिस्ट्रेशन होगा। तो रजिस्ट्रेशन में क्या क्या लगेगा, जो आपने गूगल फॉर्म किया था फील्ड फॉर्म वो लगेगा, दसवीं बारहवीं मार्कशीट, कैटेगरी सर्टिफिकेट, जितनी जो भी आपकी कैटेगरी है, फिजिकली हैंडीकैप्टेड है तो physically handicapped, school leaving transfer certificate, character certificate और भी एलिजिबल और जितने भी सभी है उसके ओरिजिनल कॉपीज भी आपको लेकर जाना है, ठीक है। और यहाँ पे एक इसका जो फीस है सोलह हज़ार दो सौ रुपये है। इसके पहले जो नोटिफिकेशन में आ, जो आया था उसमें ऑनलाइन कैश दोनों ऑप्शन था, लेकिन अब यहाँ पर जो बोल रहा है no cash fees submission is allowed, तो यहाँ पर सिर्फ ऑनलाइन पेमेंट आपको पे करना है, जो कि मोबाइल बैंकिंग, यू पी आई या फिर कार्ड के माध्यम से हो जाएगा। और जो जोसा के थ्रू जिनको सीट अवेलेबल है उनको फीस पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। जिनको जोसा सी एस ए बी के थ्रू यहाँ पर एडमिशन मिल चुका है, उनका नाम इस लिस्ट में अगर है तो उनको जो है फीस पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे एक बार जो सीट आपको अलाउड हो गई तो वो किसी भी कंडीशन पर रिवर्स नहीं किया जाएगा, वो आप लोग रिवर्स नहीं करवा सकते और इसकी फीस भी जो है रिफंड नहीं होगी। अगर आपने एक बार फीस सबमिट कर दिया तो फीस रिफंड का कोई भी प्रावधान यहाँ पे नहीं है। और उसके बाद हॉस्टल जो है वो हॉस्टल जितने भी सीट अवेलेबल रहेंगे उसके हिसाब से प्रोवाइड किए जाएंगे। तो हॉस्टल का भी वहाँ पर एडमिशन प्रोसेस होगा, फॉर्म वगैरह भराए जाएंगे। तो ये है रिवाइज्ड प्रोविजनल मेरिट लिस्ट, ठीक है। तो इसको आप लोग देख लीजिए। जैसे कि यहाँ पर ऑलरेडी एडमिटेड है जोसा सी एस ए बी के थ्रू, तो उनका यहाँ पर देखिए नाम के सामने यस और कौन से ब्रांच में उनको मिला है वो लिखा गया है। तो इनको जो है फीस पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो पूरी लिस्ट यहाँ पर है, देख सकते हैं। टोटल चार सौ बयालीस स्टूडेंट है हर कैटेगरी का। यहाँ पे देखिए आपके मैं बता देता हूँ, नाम है, कैटेगरी है, कौन सी कैटेगरी के अंदर आपको एडमिशन मिल रहा है, क्या आपका एडमिशन जोसा सी एस ए बी के थ्रू हुआ है, यस नो रहेगा। और यहाँ पे आपका सी आर एल रैंक है, ठीक है। तो इस प्रकार से है। इसका पूरा पी डी एफ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चार सौ बयालीस स्टूडेंट का ये लिस्ट है, उनतीस तारीख को ये होना है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। अगर कोई भी और आपके सवाल है तो कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए और मिलते हैं नए नोटिफिकेशन के साथ एक नए वीडियो में।